आज मैं आपको हिंदी का आठवां लेसन पढ़ाने जा रही हूँ। ऐसी ऐसी नाम है लेसन का। अब बच्चों अच्छी तरह मैं आपको समझाऊंगी, पढ़ाऊंगी, देख लेना। जो समझ में न आए उसे कमेंट कर कर बता देना। पात्र, लेसन का नाम है ऐसे ऐसे। मोहन एक विद्यार्थी, दीनानाथ एक पड़ोसी, माँ मोहन की माँ, पिता मोहन के पिताजी, मास्टर मोहन के मास्टर जी। ये इस कहानी के वक्ता हैं। वैद्य जी, डॉक्टर तथा एक पड़ोसी, इसकी एक कहानी है। सड़क के किनारे एक सुंदर फ्लैट में बैठक का दृश्य, उसका एक दरवाज़ा सड़क वाले बरामदे में खुलता है, दूसरा अंदर के कमरे में और तीसरा रसोई में खुलता है। अलमारी में पुस्तकें लगी हैं, एक और रेडियो का सेट है, एक एक तरफ रेडियो का सेट रखा हुआ है। दो और दो छोटे सख्त हैं, दो और दो छोटे तख्त हैं जिन पर गलीचे बिछे हैं, बीच में कुर्सियां हैं, एक छोटी मेज भी है। उस रूम के अंदर ये इतनी चीज़ें रखी हुई हैं। उस पर फ़ोन रखा हुआ है मेज के ऊपर। पर्दा उठ उठने पर मोहन एक तख्त पर लेटा है और आठ नौ वर्ष के लगभग उम्र होगी उसकी। तीसरी क्लास में पढ़ता है। इस समय बड़ा बेचैन जान पड़ता है, बार बार में पेट को पकड़ता है। उसके माता पिता पास बैठे हैं। बच्चे के बारे में बताया हुआ है इस लेसन के अंदर। माँ माँ बता रही है, न न ऐसे मत कर। बच्चे को कह रही है, बच्चा है न न ऐसे मत कर, अभी ठीक हुआ जाता है, अभी डॉक्टर को बुलाया है, ले तब ले सेक ले, तब तक एक सेक ले ले। चादर हटाकर पेट पर बोतल रखती है, गर्म पानी की बोतल पेट पर रखती है ताकि वो उसे पेट को सेक ले। फिर मोहन के पिता की ओर मुड़ती है। उसने कहा, कुछ अंट संट तो नहीं खा लिया? कुछ मतलब ऐसी वैसी चीज़ तो नहीं खा ली बच्चे ने। पिताजी पिताजी कहता है, कहाँ, कुछ भी नहीं, सिर्फ एक केला और एक संतरा खाया है।
अरे यह तो दफ्तर से चलने तक कूदता फिर रहा था। बस अड्डे पर आकर यकायक बोला, पिताजी मेरे पेट में तो कुछ ऐसे ऐसे हो रहा है। माँ, कैसे? पिता पिता फिर कहता है, बस ऐसे ऐसे करता रहा। मैंने कहा, अरे गड़गड़ हो रही है तो नहीं। फिर पूछा, चाकू सा चुभता है तो जवाब दिया नहीं। बच्चा बोलता है, ऐसा कुछ नहीं हो रहा। गोला सा फूटता है तो बोला नहीं। तो पूछा उसका जवाब नहीं। जो जो भी पूछा उस वो कुछ भी पूछ ले, उससे बता रहा है कि मुझे कुछ नहीं हो रहा। बस एक ही रट लगा रखा है कि कुछ ऐसे ऐसे होता है। माँ हंसकर हँसी की हँसी, दुख का दुख, एक ऐसे क्या होता है? कोई नई बीमारी तो नहीं है? बेचारा बेचारे का मुँह कैसे उतर गया, हवाइयाँ उड़ रही हैं। पिताजी पिताजी कहते हैं, अजी एकदम सफ़ेद पड़ गया था, खड़ा नहीं रह गया, बस में भी नाचता रहा। मेरे पेट में ऐसे ऐसे होता है, ऐसे ऐसे होता है। मोहन जोर से कर कर मोहन जोर से कर कर माँ, ओ माँ, माँ, न न मेरे बेटे, मेरे लाल, ऐसी नहीं अजी, जरा देखना। वो बच्चे को पूरे लाड से प्यार से बोलती है। डॉक्टर क्यों नहीं आया? इसे तो कुछ ज़्यादा ही तकलीफ जान पड़ती है। यह ऐसे ऐसे तो कोई बड़ी खराब बीमारी है। देखो न कैसे लौट रहा है, जरा भी कल नहीं पड़ती। हींग, चूरन, पीपरमेंट सब दे दिया है, दे चुकी हूँ। वैद्य जी आ चुके हैं। तभी फ़ोन की घंटी बजती है। मोहन के पिताजी उठाते हैं। यह फोर्टी थ्री थ्री टू है जिस जी हाँ हाँ बोल रहा है। कौन है? डॉक्टर साहब। जी हाँ, मोहन के पेट में दर्द है। जी नहीं, खाया तो कुछ नहीं, बस यही कह रहा है बस जी। नहीं गिरा भी नहीं। ऐसे ऐसे होता है। बस जी ऐसे ऐसे होता है, बस जी ऐसे ऐसे, यह ऐसे ऐसे क्या बला है? वे डॉक्टर से पूछते हैं, ऐसे ऐसे कौन सी बीमारी है जो ऐसे ऐसे नाम है जिसका?
वे समझ नहीं पा रहे उसके माता पिता। कुछ ऐसे समझ में नहीं आता। जी जी हाँ, चेहरा एकदम सफ़ेद हो रहा है, नाचा नाचता फिरता है। जी नहीं, दस्त तो नहीं आया? जी हाँ, पेशाब तो आया था। जी नहीं, रंग तो नहीं देखा, आप कहें तो अब देख लेंगे। अच्छा जी, ज़रा जल्दी जाइए। अच्छा जी, बड़ी कृपा है। फ़ोन का चोंगा रख देते हैं। डॉक्टर साहब चल दिए हैं, पाँच मिनट में आ जाते हैं। पड़ोसन के लाला दीनानाथ का प्रवेश। मोहन ज़ोर से कहराता है। पड़ोसी आता है घर पर दीनानाथ, और बच्चा ज़ोर से कहराता है, मतलब चिल्लाता है। मोहन, माँ माँ ओ ओ, उल्टी आती है, उठकर नीचे झुकता है। बच्चे को, मोहन को उल्टी आ रही है और खाट से नीचे सिर करता है। माँ सिर पकड़ती है। माँ तीन चार बार ओ ओ करता है, थूकता है, फिर लेट जाता है। हाय हाय, कमर सहलाती हुई, क्या हो गया? दोपहर को भला चंगा गया था, कुछ समझ में नहीं आया, कैसा पड़ा है, नहीं तो मोहन भला चंगा कब पड़ने वाला है। हर वक्त घर को सिर पर उठाए रखता है। वह तो बहुत ज़्यादा शरारत करता है, मतलब कभी आराम से बैठता नहीं। दीनानाथ दीनानाथ कह रहा है, जी घर क्या पड़ोसन को भी गुलजार किए रहता है। इसे छेड़ उसे पछाड़, इसे मुक्का उससे थप्पड़, यहाँ वहाँ हर कहीं मोहन की मोहन ही मोहन। पिता बड़ा नटखट है, पर अब तो बेचारा कैसा थका थक गया है। मुझे तो डर है कि कल स्कूल कैसे जाएगा। जी हाँ, दीनानाथ कहता है, जी हाँ, कुछ बड़ी तकलीफ है तभी तो पड़ा है। मामूली मामूली तकलीफ को तो यह कुछ समझता ही नहीं। यह कोई डर नहीं है, मैं वैद्य जी से यह से कह आया हूँ, वे आपको ही रहे हैं, वे आ ही रहे हैं, ठीक कर रहे हैं। मोहन तेजी से कहरा कर, हे अरे अरे ओहो। माँ घबरा कर, क्या है बेटा, क्या हुआ? मोहन रुआसा सा बड़े जोर से ऐसे ऐसे होता है, ऐसे ऐसे। माँ ऐसे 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 कैसे बेटे, ऐसे क्या होता है? मोहन ऐसे ऐसे पेट दबाता है। वैद्य जी का प्रवेश।
वहाँ पर वैद्य जी आ जाते हैं। वैद्य जी, कहाँ है मोहन? मैंने कहा, जय राम जी की। कहो बेटा, खेलने से भी भर गया था? कोई धमा चौकड़ी करने को तो नहीं बची है क्या? सब उठकर हाथ जोड़ते हैं। वैद्य जी मोहन के पास कुर्सी पर बैठ जाते हैं। पिताजी, वैद्य जी, शाम तक ठीक था। दफ्तर से चलते वक्त रास्ते में एकदम बोला, मेरे पेट में दर्द होता है, ऐसे ऐसे होता है, समझ नहीं आता यह कौन सा दर्द है। वैद्य जी, अभी बता देता हूँ, असल में बच्चा समझा नहीं पाता, नाड़ी दबाकर बात का प्रकोप है। मेरे मैंने कहा, बेटा जीभ तो दिखाओ। मोहन जांच जीभ निकालता है, कब्ज, पेट साफ नहीं हुआ, पेट टटोल कर हूँ, पेट साफ को फैल पेट साफ नहीं है, मल रुक जाने के से वायु बढ़ गई है। क्यों बेटा, हाथ की उंगलियां तो फैलाकर फिर सिकोड़ते हैं, ऐसे ऐसे होता है? मोहन कर आकर, जी हाँ हो हो, ऐसे करता है। वैद्य जी हर्ष से उछलकर, मैंने कहा न, मैं समझ गया, अभी पुड़िया भेजता हूँ, मामूली बात है यह, यही मामूली बात कभी कभी बड़ों को धक्का दे देती है, समझने की बात है। मैंने कहा, आओ जी दीनानाथ जी, आप की पुड़िया ले लो। मोहन की माँ से आधे आधे घंटे बाद गर्म पानी से देनी है, तो दो तीन दस्त होंगे बस, फिर ऐसे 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 भागेगा जैसे गधे के सिर से सींग। वैद्य जी द्वार की ओर बढ़ते हैं बाहर जाने के लिए। मोहन के पिता पाँच का नोट निकालते हैं। पिता पिताजी, यह आपकी भेंट। ठीक है। वैद्य जी नोट लेते हैं, पैसे लेते हैं। अरे मैंने कहा, आप यह क्या करते हैं? आप और हम क्या दो हैं? अंदर के दरवाजे से जाते तभी डॉक्टर प्रवेश करते हैं। हेलो मोहन, क्या बात है, ऐसे ऐसे क्या कर लिया? माँ और पिताजी फिर उठते हैं। मोहन कह रहा था और डॉक्टर पास बैठते हैं। पिता पिताजी बोलते हैं, डॉक्टर साहब कुछ समझ में नहीं आता। डॉक्टर पेट दबाने लगते हैं, तभी देखता हूँ, जीभ तो दिखाओ बेटा। मोहन जीभ निकालता है।
हूँ तो मिस्टर आपके पेट में कैसे होता है? ऐसे ऐसे। मोहन बोलता नहीं, कहराता है। माँ बोलती है, बताओ बेटा, डॉक्टर साहब को समझा दो। मोहन, जी जी, ऐसे ऐसे, कुछ ऐसे होता है। हाथ से बताता है, उंगलियां भींचता है। डॉक्टर, तबीयत को बड़ी खराब है, तबीयत तो बड़ी खराब है। डॉक्टर साहब कहता है सहसा गंभीर होकर, वह तो मैं देख रहा हूँ, चेहरा बताता है, इसे काफ़ी दर्द है। असल में कई तरह से दर्द चल पड़े हैं। कोलिक पेन तो है नहीं और फोड़ा भी नहीं जान पड़ता, बराबर पेट टटोलता रहता है। माँ कांप कर, फोड़ा? जी नहीं, बस नहीं, बिल्कुल नहीं। मोहन से जरा मुँह फिर खोलना, जीभ निकालो। मोहन जीभ निकालता है। हाँ, कब्ज है, लगता है कुछ बदहजमी भी है। उठते हुए, कोई बात नहीं, दवा भेजता हूँ। पिताजी ने क्यों न आप ही चलें। मेरा विचार है कि एक ही खुराक पी करने के बाद तबीयत ठीक हो जाएगी। कभी कभी हवा रुक जाती है और फंदा डाल लेती है, बस उसी की ऐंठन है। डॉक्टर जाते हैं। मोहन के पिता दस नोट लिए पीछे पीछे जाते हैं और डॉक्टर साहब को देते हैं। माँ, सेक तो दूँ। माँ, सेक तो दूँ डॉक्टर साहब। माँ ने पूछा डॉक्टर से, क्या मैं इसे पेट को सेक दूँ? डॉक्टर दूर से, हाँ, गर्म पानी की बोतल से सेक दीजिए। माँ बोतल उठाती है, पड़ोसिन आती है। पड़ोसिन, क्यों मोहन की माँ, कैसा है मोहन? आहो जी रामू की काकी, कैसा क्या होता है, लोचा लोचा फिरे है, जाने वह ऐसे ऐसे दर्द क्या है, लड़के का बुरा हाल कर दिया है। पड़ोसिन, ना जी, इतनी नई बीमारियां निकली हैं, देख लेना यह भी कोई नया दर्द होगा। राम मारी बीमारियों ने तंग कर दिया है, नए नए बुखार निकल आए हैं। वह बात है कि खाना पीना तो रहा नहीं। माँ, डॉक्टर साहब कहता है कि बदहजमी है, आज तो रोटी भी उनके साथ खाकर गया था, वहाँ भी कुछ नहीं खाया। आजकल तो बिना बीमार बिना खाए बीमारी होती है। बाहर से आवाज़ आती है, मोहन मोहन। फिर मोहन जी का प्रवेश होता, फिर मास्टर जी का प्रवेश होता है। मास्टर जी घर के अंदर आते हैं। माँ, ओह है मोहन के मास्टर जी, पुकार कर बोलते हैं, आ जाइए। मास्टर, सुना है कि मोहन के पेट में कुछ ऐसे ऐसे हो रहा है, क्यों भाई? पास आकर, हाँ, चेहरा तो कुछ उतरा हुआ है। दादा, कल तो स्कूल जाना है, तुम्हारे बिना तो क्लास में रौनक ही नहीं रहेगी। क्यों माताजी, आपने क्या खिला दिया था इसे? माँ, खाया तो बेचारे ने कुछ नहीं। मास्टर मास्टर जी बोलते हैं, तब शायद न खाने का दर्द है, समझ गया, उसी में ऐसे ऐसे होता है। माँ, पर मास्टर जी, वैद्य और डॉक्टर तो दोस्त दस्त की दवा भेजेंगे। मास्टर जी बोलते हैं, माता जी, मोहन की दवा वैद्य और डॉक्टर के पास नहीं है। इसकी ऐसे ऐसे की बीमारी तो मैं जानता हूँ। अक्सर मोहन जैसे लड़कों को वह हो जाती है। माँ, सच क्या बीमारी है यह? मास्टर मास्टर जी कहते हैं, अभी बताता हूँ। मोहन से अच्छा साहब, दर्द तो दूर हो ही जाएगा, डरो मत। बेशक कल स्कूल मत आना, पर हाँ एक बात को तो बताओ, स्कूल का काम तो पूरा कर लिया? मोहन चुप रहता है। मोहन चुप रहता है। माँ, जवाब दो बेटा, मास्टर जी क्या पूछ रहे हैं? मास्टर मास्टर जी, हाँ बोलो बेटा। मोहन कुछ देर फिर और मौन रहता है, फिर इनकार से सिर हिलाता है। मोहन ने स्कूल का काम नहीं किया हुआ था, इसलिए उसको ये बीमारी हो गई थी। चलो आगे पढ़कर बताती हूँ मैं आपको। मोहन जी, सब नहीं हुआ। मास्टर जी, हूँ, शायद सवाल रह गए हैं। मोहन जी, मास्टर जी तो यह बात है, ऐसे ऐसे काम न करने का डर है। माँ चौंक कर, क्या? मोहन सहसा मुँह छिपा लेता है। मोहन मुँह छिपा लेता है। मास्टर जी हंसकर, कुछ नहीं माताजी, मोहन ने महीना भर मौज की है, स्कूल का काम रह गया है, आज ख्याल आया, बस डर के मारे पेट में ऐसे ऐसे की दवा मेरे पास है। स्कूल से आपको दिन की छुट्टी मिलेगी। स्कूल से आपको दो दिन की छुट्टी मिलेगी मेरी तरफ से, ठीक है। मास्टर जी बोलते हैं आप उसमें काम पूरा कर लेना, करेंगे और आपका ऐसे ऐसे दूर भाग जाएगा। मोहन उसी तरह मुंह छिपाए रहता है। अब उठकर सवाल शुरू कीजिए, उठिए, खाना मिलेगा। मोहन उठता है, माँ ठगी सी देखती है। दूसरी ओर से पिता और दीनानाथ दवा लेकर प्रवेश करते हैं। माँ, क्यों रे मोहन, तेरे पेट में तो बहुत बड़ी डाढ़ी है, हमारी तो जान निकल गई है, पंद्रह बीस रुपये खर्च हुए हैं सो अलग। पिता ने देख लो जी आपने। पिताजी कहते हैं चकित होकर, क्या क्या हुआ? मोहन, क्या क्या होता है, यह ऐसे पेट का दर्द नहीं है, स्कूल का काम न करने का डर है। पिताजी पिताजी कहते हैं दवा की शीशी हाथ से छूटकर फर्श पर गिर पड़ी। पिताजी को जब यह सुना कि बच्चा झूठ बोल रहा है, उसका बेटा झूठ बोल रहा है, तो उसके हाथ से बोतल गिर गई। एक क्षण सब ठग सब ठगे से मोहन को देखती हैं। सब मतलब एक तरह नू देखते हैं, एक मतलब एक फिर हंस पड़ते हैं। दीनानाथ मोहन, वाह मोहन, वो हो। पिता, वाह बेटा जी वाह, तुमने तो खूब छकाया। एक अट्ठास के बाद पर्दा गिर जाता है। थोड़ी देर के बाद मतलब बच्चे का पता चल जाता है कि वह झूठ बोल रहा था। इस कहानी में यही लिखा लिखा है कि इस कहानी का ये मतलब है उसके कोई बीमारी नहीं थी, वो बस स्कूल में जाने के लिए झूठ बोल रहा था, स्कूल का काम करके नहीं लाया था। बच्चों, आज का लेसन ये है और अगली वीडियो में अगला लेसन दिखाएंगे आपको, अच्छी तरह समझाएंगे। कुछ समझ में न आए तो कमेंट कर कर बता देना, ठीक उसी टाइम आपका जवाब मिल जाएगा। लाइक और सब्सक्राइब भी कर देना। नमस्कार।